नमस्कार दैनिक सवेरा आप देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूर ओहितुतम अयोध्या में होने वाले राम लिला के प्राण प्रतिष्टा समाहरों में की गई तैयारियां पूरी हो चुगी है इसी बीच राम मंदिर उत्गाटन के कारिकरम में पहुंचने वाले VVIP साधों और खास अतितियों के बीच वित्रत किये जाने वाले प्रतिष्टा समाहरों में आने वाले अतितियों को मिलने वाले प्रतिष्टा समाहरों में आने वाले अतितियों को मिलने वाले लिखा हुआ है। इसके नीचे शलोक भी लिखे गए है। परसाथ के बोक्स को देखकर साथ पता चला है कि इस बोक्स में कईचीजे नज़ना रही है। जिससे साफ है कि इसमें सर्यू का जल हो सकता है इसके साथ साथ छोटा बोक्स भी है जिसमें कुकुम और लड़ू बीस पर साथ के बोक्स में नजर आ रहे है वहीं आपको बिता दी कि प्राणपर्टिस्टा कारेक्रम से पहले राम मंदिरों को लाइटों और फूलों से सजा दिया गया है श्री राम जनभूमी तीर्थ प्रक्षेतर ट्रस्ट की ओर से सजे होए मंदिर की तस्वीरे भी जारी की गई है मंदिर को सजाने के लिए थाइलेंट और अर्जंटीना से फूल मंगाए गये है माना जा रहा है कि कल आयोध्या में सो से जादा चार्टर्ड प्लेन उतरेंगे कारेक्रम में पी एम मोधी भी शामिल होंगे वीडियो को शेर भी कीजिएगा ताकि सभी तक महतरपुण जानकारी पहुं सके ऐसी बाकिया बिलेट्स के लिए देखते रहे है दैनिक सवेरा नमस्कार दैनिक सवेरा आप देख रहे हैं और आपके साथ मैं हूरोहितुत्म अयोध्या में होने वाले राम लेला के प्राण परतिष्टा समाहरों में की गई तैयारियां पूरी हो चुकी है इसी बीच राम मंदिर उतगाटन के कारिकरम में पहुंचने वाले वी वी आईपी साधूर खास अतितियों के बीच वित्रत किये जाने वाले प्रसाध का भी एक वीडियो सामने आ इस वीडियो में प्राण परतिष्टा समाहरों में आने वाले अतितियों को मिलने वाले प्रसाध का एक बोक्स दिखाई दे रहा है इस बोक्स में राम मंदिर का फोटो भी है आपको मितादी कि इस बोक्स में लिखा हुआ है परसादम इसी के साथ साथ इस परसाद के बोक्स को खोलने पर एक तरफ कंदमूल, सरजू, नीर, कुकुम और रुदराश्टम लिखा हुआ है इसके नीचे शलोक भी लिखे गए है परसाद के बोक्स को देखकर साथ पता चला है कि इस बोक्स में कई चीज़े हो सकती है क्योंकि बोक्स में एक छोटी बोटल भी नजर आ रही है जिससे साथ है कि इसमें सर्यू का जल हो सकता है इसके साथ साथ छोटा बोक्स भी है जिसमें कुकुम और लड़ू बीस पर साथ के बोक्स में नज़र आ रहे हैं वही आपको बिता दी कि प्राणपर्टिस्टा कारेकरम से पहले राम मंदिरों को लाइटों और फूलों से सजा दिया गया है श्री राम जनभूमी तीर्थ क्षेतर ट्रस्ट की ओर से सजे होए मंदिर की तस्वीरे भी जारी की गई है मंदिर को सजाने के लिए ठाइलेंट और अर्जंटीना से फूल मगाए गए है माना जा रहा है कि कल आयोध्या में सो से जादा चार्टर्ड प्लेन उतरेंगे की वीडियो को शेर भी कीजिएगा ताकि सभी तक महतरपुन जानकारी पहों सके ऐसे ही बाकिया प्लेट्स के लिए देखते रहे है दैनिक सवेना